दिल्ली सरकार का करिक्नम् चल रहा है। कहा है इनका हाई अलट आज कोई महिला आके या कोई वेक्ति आके दिल्ली के मुख्यमंत्री के दिल्ली की कैबिनिट के उपर तेजा फेंके चला जाए हजारों लोग बैठें वहां पर बंब्राश करके चला जाए कौन जिम्मेदारी लेगा इसका पुलिस कहां पर क्या ये नहीं दिखाती कि दिल्ली की पुलिस सीदे सीदे अरविंद केजरिवाल के उपर कोई हमला कराने के लिए तैयार बैठी हुई है दिल्ली की पुलिस इस बात की चिंता ही नहीं कर रही है कि जहां पे हजारों लोग बैटे हुए दिल्ली के वहाँ पे कोई चेकिंग की जाए उस पूरे कारेक्रम में ना कोई चेकिंग हो रही थी ना दिल्ली की पुलिस वहाँ कोई सिकर्टी के पुब्लिक सिकर्टी के इंत पाके अर्विन केजरिवाल या दिल्ली की पूरी कैबिनेट के ऊपर हमला करना चाहते हैं यह थ्या भी करा सकते हैं लोग पुलिस तो बीजेपी के पास है अगर एक कारिक्रम में जाते हैं और वहां इस तरह से एक महिला खुले आम इंक फैंक के चली जाती है वो तीजाब भी हो सकता है वो बॉम भी हो सकता है तो क्या और इतने बड़े प्रोग्राम के लिए पुलिस बिल्कुल भी अलर्ट नहीं है और उसके बाद भी जब वो महि देने की साजिश नहीं बच रही है